नमस्कार दोस्तों दोस्तों यह exercise spinal cord injury patient के लिए exercise बहुत ही महत्वपूर्ण exercise है ज्यादा नहीं 3-4 step है exercise का और इतना ही exercise अगर अपनियम पुत्ता कर लेते हैं तो और ज्यादा exercise करने का जरूरत नहीं पड़ेगा इतना ही काफी है चार गंटा पांच गंटा अगर आप मेहनत करते हैं तो इसी में आपको recovery आ जाएगा इसमें जो पैर उठाने का exercise है पैर आपका उठ गया तो समझे कि आप भी ठीक हो गया है जब तक पैर नहीं उठ रहा है तब तक problem रहता है जब आपका पैर उठने लग ग तो कोशिस कीजिए exercise ज्यादा से ज्यादा करने का और फालतू इधर दिमाग नहीं लगाना है कोई दूसरा exercise पर तीन से चार्ड आशन है उसी को आप follow कीजिए विश्तर पर सोय हुए हैं उनके लिए भी जो विश्तर से उठ जाते हैं उनके लिए भी कत उनके मों करने का और बत बत गया कैते हैं पर दिर विश्तर ीजाछ को उनके बहने हैं दोंतर हैं रिधरना हैं तो दे जो उनके लगानर रहा हैं तो आख जिनका पैर घुटना जिनका खरा नहीं रह पाता है सिधा इंटलेटने पर घुटना सिधा नहीं रह पाता है उनके लिए एक्सर्साइज है एक तरफ से एक करवट से कर लेते हैं दुसरी करवट से सवार करना है इसी तरह टाइम ले थुरा आराम करकर के 400-500 करना है इससे आपका हिप का जो मसल है पीछे का वो मसल मजबूत होगा और घुटना भी खरा रहने लएगा बहुत अच्छा एक सरसाई है और आपका घुटना जो है खरा रहने लएगा घुटना में ताकत आएगा और यूरिन का जो मसल है जो यूरिन बार बार लिक करता है पेल्विक मसल बोलता है उस मसल को भी यह मजबूत करता है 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 कर्णं़ झाल झाल झाल